हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Decode Indian. जैसा कि आपको पता होगा कि Finance Minister Nirmala Sitharaman जी के द्वारा Union Budget 2023-24 को पेश कर दिया गया है और इसमें महिलाओं के हित के लिए एक new small savings scheme को भी लॉन्च किया गया है, जिसका नाम यहाँ पे Mahila Samman Saving Certificate MSSC रखा गया है। बेसिकली देखिए, आपको पता होगा कि हमारे देश में ऑलरेडी बहुत सारे small savings scheme भारत सरकार के द्वारा चलाई जा रही है, जिसमें कि पीपीएफ आता है, फिर आपका सुकन्या समृद्धि योजना हो गया। तो इसी प्रकार से ये एक स्कीम होगी जो स्पेसिफिकली डेडिकेटेड होगी महिलाओं के लिए, वैसी महिलाओं के लिए जो हर महीने के खर्च में से कुछ पैसे बचा करके वो अपने पास रखती हैं। तो सरकार यहाँ पे उनको कह रही है कि घर में पैसे रखने के बजाय आप हमारे पास पैसे रखिए, हम आपको इसके ऊपर इंटरेस्ट देंगे। तो आइए बात करते हैं। बेसिकली इस योजना के अंतर्गत किसी महिला या फिर किसी बच्ची के नाम पे पैसे डिपॉजिट किए जा सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आप दो लाख रुपए तक डिपॉजिट कर सकते हैं दो साल के लिए, जिसके ऊपर आपको सालाना सात दशमलव पाँच प्रतिशत का इंटरेस्ट मिलेगा। ध्यान दीजिएगा कि ये जो दो लाख रुपए है ये मैक्सिमम है, ऐसा नहीं है कि आपके पास दो लाख रुपए है तभी आप इस स्कीम के अंतर्गत निवेश कर सकते हैं। आपके पास पचास हज़ार हैं, साठ हज़ार हैं, बीस हज़ार हैं, आप यहाँ पे निवेश कर सकते हैं दो साल के लिए और आपको जो इंटरेस्ट मिलेगा उसके ऊपर आपको कोई टैक्स बेनिफिट नहीं मिलेगा, आपको उसके ऊपर टैक्स जो है वो देना पड़ेगा। लेकिन एक सुविधा यहाँ पे है partial विड्रॉवल की, यानी कि आंशिक निकासी की। मान लीजिए कि आपने पैसे जमा किए और आपको बाद में पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो आप यहाँ पे उसका कुछ हिस्सा मैच्योरिटी पीरियड से पहले भी निकाल सकते हैं। एक एग्जाम्पल से समझते हैं यहाँ पे कि किस तरह का तरीके से आपको इंटरेस्ट मिलेगा। तो मान लीजिए कि आपके पास दो लाख रुपए है और आपने पूरा का पूरा दो लाख रुपए इस योजना के अंतर्गत निवेश कर दिए, तो पहले साल सात दशमलव पाँच प्रतिशत के हिसाब से आपको इंटरेस्ट मिलेगा, यानी कि पहला साल का जो आपका इंटरेस्ट होगा वो पंद्रह हज़ार रुपये होगा और दूसरे साल का जो आपका इंटरेस्ट होगा वो दो लाख पंद्रह हज़ार रुपये के ऊपर मिलेगा सात दशमलव पाँच प्रतिशत के हिसाब से, जो हो जाएगा सोलह हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये। तो दो साल में आपको टोटल कितना इंटरेस्ट मिल रहा है दो लाख रुपए के ऊपर, इकतीस हज़ार एक सौ पच्चीस रुपया यहाँ पे आपको इंटरेस्ट मिल रहा है। आगे अगर हम देखें तो ये एक वन टाइम स्कीम है, मतलब कि आपको पैसे एक बार ही जमा करने हैं। जैसे कि आप एफडी में क्या करते हैं, एक बार में पैसे जमा कर देते हैं और फिर भूल जाते हैं कुछ साल के लिए, तो वैसे ही आपको यहाँ पे करने, वन टाइम इन्वेस्टमेंट है ये और ये सिर्फ दो साल के लिए अवेलेबल रहेगा। उसके बाद अगर हम देखें कि सरकार ने इसको लाया क्यों है Mahila Samman Saving Certificate को और इसके ऊपर इतना अच्छा इंटरेस्ट रेट क्यों दे रही है, तो सरकार का उद्देश्य इसके पीछे ये है कि महिलाओं को वो इनकरेज करें कि महिला भी जो हमारे देश के अंदर फॉर्मल फाइनेंशियल सेविंग इंस्ट्रूमेंट हैं, जैसे कि बैंक वगैरह में पैसे जमा करना, स्टॉक मार्केट में पैसे लगाना, तो उन सब चीज़ों को भी महिलाएं अडॉप्ट करें, ना कि सिर्फ घर में पैसे रखें।
इसके बाद अगर हम देखें कि जो सुकन्या समृद्धि योजना ऑलरेडी हमारे देश में चल रही है महिलाओं के लिए, तो इससे ये योजना कैसे अलग है? तो यहाँ पे देखिए, जो सुकन्या समृद्धि योजना है वो किसके लिए है? वो बच्चियों के लिए है मेनली, जिसमें कि 10 साल तक की उम्र की बच्चियों का अकाउंट खोला जाता है और उसका टेन्योर कितना रहता है, 21 ईयर्स तक रहता है। लेकिन इसमें भी मैक्सिमम आप 15 साल तक ही डिपॉजिट कर सकते हैं। तो ये कम्प्लीटली अलग है जो हमारा Mahila Samman Saving Certificate है। इसके बाद अगर हम इसको कंपेयर करें फिक्स्ड डिपॉजिट से, तो देखिए यहाँ पे ये एफडी का बहुत अच्छा ऑल्टरनेटिव यानी कि विकल्प हो सकता है। शॉर्ट टर्म के लिए अगर आप पैसे जमा करना चाहते हैं तो एफडी से आपको ज़्यादा अच्छा इंटरेस्ट यहाँ पे दिया जा रहा है और partial विड्रॉवल की सुविधा है जो कि काफ़ी अच्छी है इस स्कीम के अंदर। अगर मैं आपको ओवरऑल बताऊं अभी तक हमने क्या बात किया, तो देखिए इस स्कीम के अंतर्गत अप्रैल 2023 से लेकर के मार्च 2025 तक कोई भी महिला इन्वेस्टमेंट कर सकती है और ज़्यादा से ज़्यादा आप कितना इन्वेस्ट कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आप 2 लाख रुपए इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये कितने साल तक के लिए होगा, यानी कि मैच्योरिटी पीरियड इन पैसों का कितना होगा, तो दो लाख, दो साल तक होगा। और इंटरेस्ट रेट आपको कितना मिलेगा, तो 7.5% आपको सालाना इंटरेस्ट रेट यहाँ पे दिया जाएगा। partial विड्रॉवल की सुविधा है, टैक्स यहाँ पे लगेगा, लेकिन टैक्स का स्ट्रक्चर क्या होगा वो अभी तक सरकार ने नहीं बताया है। इसके अलावा एक बात अगर मैं आपसे करूं तो देखिए हमारे देश में जो दूसरे स्कीम्स हैं उन सभी स्कीम से अच्छा यहाँ पे जो सरकार इंटरेस्ट इस स्कीम के ऊपर दे रही है, आपको 7.5% का इंटरेस्ट आपको दे रही है। बस दो ऐसे स्कीम हैं, सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम जिसके ऊपर सरकार अभी 8% का इंटरेस्ट दे रही है, और सुकन्या समृद्धि योजना जिसके ऊपर सरकार 7.6% का इंटरेस्ट दे रही है। तो ये दो स्कीम से पीछे है बस ये स्कीम आपका Mahila Samman Saving Certificate. नहीं तो इसके अलावा जो सरकार के द्वारा small savings scheme चलाए जा रहे हैं उनसे अच्छा इंटरेस्ट आपको यहाँ पे मिलेगा। तो काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट का ये जरिया है और partial विड्रॉवल की सुविधा तो है ही। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ है, भले ही इस स्कीम के अंदर काफ़ी अच्छा इंटरेस्ट दे रही है सरकार, लेकिन ऐसा लगता नहीं है कि एक बहुत बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर पाएगा, बहुत ज़्यादा ये महिलाओं को प्रोत्साहित कर पाएगा। क्योंकि देखिए इसका जो आपका अमाउंट है वो भी बहुत ज़्यादा नहीं है, सिर्फ 2 लाख रुपए तक है जो कि वन टाइम है। इसके बाद इसका जो टेन्योर है वो सिर्फ 2 साल तक के लिए है। तो आगे अब देखा जाएगा कि सरकार इसको बढ़ाती है या फिर नहीं बढ़ाती है। अब तक के लिए इतना ही था। I hope आपको Mahila Samman Saving Certificate के बारे में सभी बातें समझ में आ गई होंगी। आप इस योजना के बारे में क्या सोचते हैं, हमें अपना ओपिनियन जरूर बताएं।